हाँ तो भाइयों, बहुत दिनों के बाद एक नया superhero देखने मिला है, वो भी dc यूनिवर्स का, जिसके लिए ही थोड़ा एक्साइटमेंट था इसको लेकर। लेकिन खैर, पूरी तरीके से इसने हमारी उम्मीदों पे पानी नहीं फेरा, मतलब एक तरीके से धोखा नहीं दिया। अच्छे बुरे को लेकर एक ओवरऑल मोटा मोटी हिसाब का मजा दी जाती है मूवी, जहां सिंपल तरीके से बताओ तो तुम इसे देखना एक टाइम पास समझ सकते हो, जो उतना इंपॉर्टेंट साबित नहीं होता। अब क्या बुरा है क्या अच्छा है इसको लेकर आगे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले प्लॉट के बारे में जान लो तो तुमको समझने में आसानी होगा। तो कहानी है जेमी रेस एकेए हाइमी रेस की, जो अपना ग्रेजुएशन खत्म करने के बाद अपने होम टाउन पलमेरा सिटी में वापस आता है, जहां उसे उसकी family की फाइनेंशियल स्टेटस के बारे में पता चलता है। तो अपने family को सपोर्ट करने के लिए जेमी नौकरी की तलाश में निकल पड़ता है, जहां उसे एक नौकरी मिल भी जाता है, बट किसी और के आपसी झमेले में टांग अड़ाने के लिए उसका नौकरी हाथ से चला जाता है। तो जेनी कॉड उसे अपने ऑफिस में एक काम का ऑफर देता है, जहां जाने के बाद जेनी जेमी को हड़बड़ी में एक बॉक्स थमा देता है एंड उसको संभाल के रखने के लिए कहता है। बट जेमी के family को चुल मचता है उसके अंदर क्या है ये देखने का। तो जेमी बॉक्स को ओपन करता है, जिसके अंदर से एक स्कैरब निकलता है, जो कि एक एलियन टेक्नोलॉजी था, जिसके रिजल्ट के तौर पे वो स्कैरब जेमी को होस्ट बना लेता है, जिसके बाद उसे कुछ super human power and abilities मिलता है। फिर धीरे धीरे हीरो की कहानी में विलेंस लोग एंट्री लेते हैं, जो उस स्कैरब को हासिल करने के लिए जेमी, जेनी एंड उसके family के पीछे पड़ जाते हैं। Overall Angel Manuel Soto directed Blue Beetle की कहानी आपको मजा देती है, जहां इसके कैरेक्टर मजेदार है, एक कॉमेडी एंड सीरियसनेस का तालमेल नजर आता है। लेकिन मूवी के स्टार्टिंग में स्टोरी उतना खास नहीं लगता, मतलब वो फील नहीं देता कि कुछ बड़ा होने वाला है मूवी के अंदर। बट फेस चेंज होने के बाद ये थोड़ा इंटरेस्टिंग बन जाता है, जहां जेमी की परेशानी, उसकी मुसीबतों को दूर करने के लिए पूरी family जब एकजुट होकर काम करता है तो ये देखने में मजेदार था। बहुत जगह पे सिचुएशनल कॉमेडी देखने मिलेगा, जहां इसकी राइटिंग को समझोगे तो इसे बहुत ही सिंपल रखा गया है ताकि इसको सबको एंजॉय कर पाए, नया कैरेक्टर होने के लिए किसी को समझने में कोई दिक्कत ना हो। लेकिन इन्हीं कैरेक्टर के परफॉर्मेंस एंड प्रेजेंस को जब तुम देखोगे तो लगेगा कैसे, ये कैसे हो सकता है। एवे जो अनएक्सपेक्टेड जोश देखने मिला है ना इन कैरेक्टर्स के अंदर, ये कहीं ना कहीं फेल हो जाता है। जो हमें चाहिए था वो तो आपने दिया, लेकिन पूरी तरीके से नहीं, जिसके कारण इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं बनता। आपके आने वाले फ्रेंचाइज में कोई जरूरी पार्ट का हिस्सा नहीं लगता ये मूवी। मूवी के अंदर जेमी की एलियन टेक को छोड़ के जितना भी वेपन्स दिखाया गया, सारे ज्यादातर बच्चों के खिलौने लग रहे थे। मतलब पहले मुझे बताओ ये क्या है, वेपन्स हैं, हथियार हैं, खतरनाक चीज है, तो ये सब रूबिक क्यूब जैसे क्यों लग रहे थे? लेकिन उसी जगह पे जेमी की ऑल सूट अप सीन्स, मतलब हीरो की जितने भी सूट अप सीन्स थे बहुत ही मजेदार थे, जहां उसके साथ आप भी फील कर पाओगे कि हाँ भाई ये ऐसे ही नहीं हो गया, दर्द है इसके अंदर। एंड ये चीज अच्छा लगा, क्योंकि जब तक आपको दर्द महसूस नहीं होगा तब तक आपको उसकी गहराई का पता नहीं चलेगा, इसीलिए इसे फील करना बहुत ही जरूरी था। एक superhero बनना कोई आसान बात नहीं, इसमें बहुत ही कठिनाइयां होती हैं जो आजकल के मूवीज में फील नहीं होता। जैसे कि आप जब किसी के दर्द को देखोगे धीरे धीरे आपको भी उसका एहसास होगा। साइंटिफिक भाषा में इसको क्या कहते हैं पता नहीं, लेकिन है ये साइंटिफिक चीज है। तभी तो स्पाइडरमैन ऑलवेज हम सभी का फेवरेट था, फेवरेट है एंड फेवरेट रहेगा, क्योंकि उसके लाइफ दर्द से भरा हुआ है एंड ये सारी चीज हम लोगों को पता है, हम लोग फील कर सकते हैं। जो कि blue beetle को देखकर एक टाइम पे ऐसा लगा कि इसे भी वैसा ही बनाने का कोशिश किया गया, बट अनफॉर्चुनेटली उतना नहीं बन सका। अब जाने भी देते हैं वो सब बातें, रात गई बात गई। मूवी बस वन टाइम वॉच के लिए काफी है, मजा दे जाती है आपको, बस इसको देखकर आप भूल सकते हो। अब इसमें आपका क्या थॉट्स हैं, मूवी को लेकर क्या ओपिनियन है आपका, ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना, एम करते हैं पांच लाइक का, बस पांच लाइक कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।